दोस्तों, ऋतुराज गायकवाड़ ने एक बार फिर शतक लगाकर यह साबित कर दिया है कि वह एक रनों की मशीन बन गया है। जैसा कि आप जानते हैं, vijay hjare trophy का अंत हो चुका है। वह महाराष्ट्र ने जीत ली है। उसने फाइनल में सौराष्ट्र की टीम को हराकर जो है vijay hjare trophy अपने नाम की। इसमें एक बार फिर लगातार जो है तीसरा शतक गायकवाड़ ने लगा करके अपनी टीम को विजय दिलाई है। दोस्तों, इसमें उन्होंने 108 रन बनाए और उन्होंने 131 गेंदों का सामना किया। कुल मिलाकर एक 11 बार उन्होंने जो है गेंद को बाउंड्री लाइन से पहुँचा बाहर फेंका, जिसमें सात चौके और तीन चार लगातार जो है उनके छक्के शामिल थे। और दोस्तों, उसने जो है क्वार्टर फाइनल मैच में, जैसे आपको पता है, मुंबई उत्तर प्रदेश के खिलाफ 220 रन बनाए थे और उन्होंने जो है असम के खिलाफ सेमीफाइनल में एक सौ अड़सठ रनों की पारी खेली थी और vijay hjare trophy के ओपनिंग मैच में उन्होंने 124 रन जो है बनाए थे दोस्तों, जो कि उनके टोटल मिलाकर चार शतक इसमें उन्होंने बनाए हैं। और एक मात्र ऐसा खिलाड़ी जिन्होंने जो है सबसे ज़्यादा बारह शतक vijay hjare trophy में लगाए हैं और लगातार चार शतक उन्होंने पिछले मुकाबले में भी, पिछले यानी कि पिछले साल भी लगाए थे। और यदि आप चाहते हैं कि यह ऋतुराज गायकवाड़ जो है बहुत जल्दी इंडिया की टीम में आपको खेलते हुए दिखे तो आप वीडियो को ज़रूर लाइक करें। दोस्तों, आपको मैं बता दूं कि rituraj गायकवाड एक महान बल्लेबाज के रूप में उभर कर सामने आए हैं, क्योंकि भारत में खेल चुके हैं मैच, लेकिन अच्छा प्रदर्शन नहीं था। अब वह दोबारा से अपने आप को साबित कर रहे हैं। इससे पहले रॉबिन उथप्पा और बावने ने 11-11 शतक जो है लगाए हैं। इस vijay hjare trophy में 220 की एवरेज से 660 रन जो है rituraj गायकवाड ने बनाए हैं, जो कि उनका बहुत ही बेहतरीन प्रदर्शन है और बहुत जल्दी जो है आ, वह आपको नीली वर्दी में दिखाई दे सकते हैं यदि वह अपने प्रदर्शन को जारी रखते हैं। दोस्तों, उनके बारे में एक और बात मैं बता दूं कि जब उन्होंने उत्तर प्रदेश के खिलाफ 220 रनों की पारी खेली थी तो उसमें उन्होंने जो है छः छक्के, सात छक्के लगाए थे दोस्तों, एक नो बॉल थी और टोटल जो है तरतालीस रन जो है उस ओवर में जुटाए थे, जो कि एक रिकॉर्ड था। बहुत ज़बरदस्त उन्होंने जो है बल्लेबाजी की थी उस समय भी और वह लगातार अपने प्रदर्शन के कारण जो है सुर्खियों में है, चर्चा में आए हैं। भारतीय टीम में जो है बहुत जल्दी जो है पदार्पण करने वाले हैं। यह और एक बात और देखिए दोस्तों, कितने अच्छे तरीके से उन्होंने जो है अपने टैलेंट को दिखाया है, लगातार परफॉर्म किया है। यदि एक इस एक टूर्नामेंट की बात की जाए तो जगदीशन ने जो है सबसे ज़्यादा पाँच शतक vijay hjare trophy में लगाए हैं और उससे कम जो है अब चार शतक ऋतुराज गायकवाड़ ने लगाए हैं। दोस्तों, उनके शतकों की बात की जाए तो जो ओपनिंग मैच था उसमें रेलवे के खिलाफ उन्होंने 124 रन मारे, उसके बाद जो है उत्तर प्रदेश के खिलाफ 220, फिर असम के खिलाफ एक सौ अड़सठ और अब जो है सौराष्ट्र के खिलाफ उन्होंने जो कि अहमदाबाद में फाइनल मुकाबला आयोजित किया गया उसमें जो है उन्होंने 108 रन पर कप्तानी पारी जो है मानी जाएगी, जिस तरीके से उन्होंने खेल का प्रदर्शन किया। कप्तान एक बेहतरीन कप्तान के रूप में उन्होंने अपने आप को साबित किया है। दोस्तों, यदि आप भी इस प्रकार के जो है खिलाड़ी भारतीय टीम में आने चाहिए और एक उधर से हैं हमारे sanjusamson जो कि बुरी तरीके से उनके साथ बेइंसाफ हो रहा है, उनको न्याय दिलाने के लिए भी आप जो है प्रयासरत रहिए। दोस्तों, वीडियो आपको कैसी लगी आप हमें इस, अ, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। वीडियो देखने के लिए मैं आप सभी लोगों का दोस्तों दिल से धन्यवाद करता हूं और थैंक यू, जय हिंद, थैंक यू।